दिपावली से दो दिन पहले धंतीरस का त्योहार मनाया जाता है धंतीरस पर खरिदारी करना बहुत शुब माना जाता है इससे माता लक्ष्मी और धन के देफता कुबेर बेहद प्रसन होते हैं लेकिन खरिदारी के दौरान कुछ ऐसी बातों का खास ध्यान रखना चाहिए परना माता लक्ष्मी और धन के देफता कुबेर नाराज हो सकती है इससे घर में कंगाली भी चाह सकती है कुछे दिनों में धंतीरस का त्योहार आने वाला है ऐसे में हम आपको ये खास बाते बताने वाले हैं पूरी जानकारी के लिए लोकलिटी ने देवगर के प्रसिद जोतिशाचार्य पंडित नंद किशोर मुदगल से खास बातचीत की है इस साल 29 अक्टूबर को धंतेरस का त्योहार मनाया जाएगा धंतेरस के दिन खरिदारी करना बहुत शुब होता है यानि बहुत मंगल होता है कई लोग धंतेरस के दिन नए व्यापार की शुरुवात करते हैं तो कई लोग धंतेरस के दिन नए गाड़ी या घर खरीते हैं धंतेरस के दिन सबसे ज़्यादा शुब होता है सोना चांदी और बर्तन की खरिदारी करना लेकिन आपको कुछ चीजों का खास द्यान रखना चाहिए आईए हम आपको इस वीडियो में बताते हैं जोतिश अचारे बताते हैं कि धंतेरस के दिन अगर आप बाज़ार से कुछ खरिदारी करने जाते हैं तो भूलकर भी कोई काला वस्त्र या काली वस्त्वी ना खरीदे इससे घर में नकरात्मक असर पड़ सकता है धंतेरस के दिन सबसे ज्यादा बरतन की विक्री होती है पर ध्यान रखे की लोहा अलुमिनियम के बरतन भूलकर भी ना खरीदे धंतेरस के दिन काच उसे बनी कोई भी वस्त्व खरीदना शुब नहीं माना जाता इससे माता लक्षमी नाराज हो सकती है और घर पर खराब असर पड़ सकता है इससे घर में कंगाली भी चा सकती है धंतेरस के दिन प्लास्टिक की वस्तुएं खरीद कर घर में नहीं लानी चाहिए घर पर वास्तु दोश का असर पड़ सकता है धन और सुक सम्रिद्धी में विरिद्धी के बजाए जातक को नुकसान हो सकता है तेरस के दिन आप यह निश्चिद याद रखें की काला वस्तु कभी नहीं खर दें काला वस्तु उस दिन जदी खरीते हैं तो आपको धन धान्य शम्रिद्धी के बदले धन धान्य की खानी भी हो सकती है क्या है काला वस्तु कभी नहीं खर दें अल्मुनियम का बरतन कभी नहीं खर दें और कांच से बनी हुई कोई भी बरतन अरिदना मना रहता है पोसिस करें लोहा भी आप नो खर दें, लोहा भी खर देना भानिकारक है एवं प्लास्टिक की वस्तुएं यहाँ धंतेरस को इतनी वस्तुएं छोड़ करकी ही आप भी जाएंगे और उसका पुजा करेंगे तो आपको मिसेस रूप से आर्थिक लाव होगा ऐसे में आज किस वीडियो में आपने जाना कि धंतेरस के दिन किन चीजों की खरेदारी नहीं करनी चाहिए आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी ही खबरों के लिए देखते रहे लोकले टीन